ये है कैरियरविल ऐप और ये क्लास है Chemistry की और मैं हूं अरुण चाहर। हम पढ़ने वाले हैं periodic table हम पढ़ रहे थे और periodic table पढ़ने के साथ हम ये चीज़ बताएं कि हम्म, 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 कल हमने पढ़ा था, आ, कुछ ब्लॉक पढ़े थे, एस पी डी एफ ब्लॉक पढ़े थे और कल चर्चा हुई थी, आ, उस बात की चर्चा थी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी विद्युत ऋणता क्या होती है। तो पहले तो बच्चों ये बताऊंगा कि विद्युत ऋणता किसकी ज़्यादा होती है, किसकी कम होती है, कौन इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है, कौन इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, ये बात तो हम बाद में करेंगे। पहले तो हमें ये जानना है कि विद्युत ऋणता होती क्या है। लेकिन कल का टॉपिक थोड़ा सा अधूरा था। कल मैंने सिर्फ इतना बताया था कि कौन सा परमाणु बड़ा होता है, कौन सा छोटा होता है, तो हम उसके दो चार क्वेश्चन करके देखते हैं। क्वेश्चन करने के बाद फिर मैं आगे तीन चार टॉपिक की पहले लिस्ट बना देता हूं कि आज हमें क्या पढ़ना है। ओके, हाँ, तो यहां से मैं स्टार्ट करता हूं और आज क्या पढ़ना है ये मैं बता दूं, ठीक है। आज क्या पढ़ना है, टॉपिक वही है हमारा periodic table, लेकिन आज की लिस्ट में यहां से बनाना स्टार्ट करता हूं। एटॉमिक साइज के बारे में बात करेंगे बेटा। एटॉमिक साइज क्या होता है? परमाणु आकार होता है, ठीक है, परमाणु आकार। और परमाणु आकार के बाद दूसरी बात करेंगे हम रिएक्टिविटी, कौन सा ज्यादा रिएक्टिव होता है, कौन सा ज्यादा क्रियाशील होता है। हम इसमें ज्यादा डीप कंसेप्ट में नहीं जाएंगे, लेकिन हम इनकी बात करेंगे। उसके बाद ई एन क्या होता है? ई एन सर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी होती है। सर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होती है और इसे कैसे बताया जाता है, इस पर बात करेंगे। इसे हिंदी में कहा जाता है विद्युत ऋणता। ओके, और नंबर चार पे इलेक्ट्रॉन एफिनिटी की भी बात करेंगे, है ना। लेकिन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हम ज्यादा है, इसको थोड़ा ठीक ध्यान में रखेंगे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बारे में। तो पॉजिटिव एलिमेंट कौन से होते हैं, नेगेटिव एलिमेंट कौन से होते हैं, और पॉजिटिव एक पॉजिटिव कौन होता है, दो पॉजिटिव कौन होता है, तीन पॉजिटिव कौन होता है, इसके बारे में बात करेंगे। और नेगेटिव में नेगेटिव, टू नेगेटिव और थ्री नेगेटिव कौन होता है, ऐसी चर्चाएं हम करेंगे आज, ठीक है। तो पहले तो हम परमाणु आकार के बारे में बात करेंगे, ठीक है। हाँ, अपना हाँ, वो स्पीड बस ये थोड़ा मैंने बताया है कि आज मैं ये पढ़ाने वाला हूँ, अब मैं धीमे बोलूंगा, ठीक है। हम्म, तो स्पीड भी कम हो चुकी है, मैं भी दिखाई दे रहा हूँ, आवाज़ भी ठीक आ रही है। अब मैं शुरुआत करता हूँ, ठीक है। हम्म, यस, स्वर्ण है, उन्होंने मतलब बहुत ही आ, मुझे thank you बोला है। स्वर्ण, आपको भी बहुत बहुत thank you. तो अब हम इन चारों चीज़ों के बारे में बात करेंगे। पहले ये क्वेश्चन करेंगे, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार क्वेश्चन। अब चार क्वेश्चन करेंगे तो हम इसको समझ जाएंगे कि ये चार क्वेश्चन क्या है। बिल्कुल ये क्लास लाइव चल रही है, कुछ बच्चों को विश्वास ना हो तो मैं आज की तारीख लिख दूं, ये चार फरवरी है और चार फरवरी दो हज़ार बीस है।
चार फरवरी दो हज़ार बीस, उन्नीस से आगे चल ही नहीं पाए अभी, है ना। तो यहाँ पर हम याद रखेंगे चार फरवरी दो हज़ार बीस के लिए ये आज का ही वो दिन था जब फेसबुक की खोज हुई थी, शुरू किया गया था। कितना अजीब विडम्बना है ना, कितना टाइम खराब करता है फेसबुक हमारा, लेकिन काम भी आता है। हम्म। तो चलिए साथ में, क्योंकि फेसबुक के फायदे भी हैं नुकसान भी हैं, हाँ, वो इंसान पे डिपेंड करता है, ठीक है, ओके, बिल्कुल हाँ। तो मैं इन्हें लेके चलता हूँ इन एग्ज़ाम को। कई बार बच्चे पूछते हैं सर कौन से एग्ज़ाम में काम आएगा। जो बच्चे पढ़ते हैं जैसे स्वर्ण है, उनको पता है कि ये कहाँ काम आता है, हर जगह काम आता है। क्यों? क्योंकि एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं हम, और एनसीईआरटी तो हर जगह काम आती है। और मैं फिर से कहता हूँ कि जो बच्चा एनसीईआरटी पढ़ लेगा, जरूरत ही नहीं है मेरी, फिर उसे ये लगेगा कि मैं तो बहुत बकवास पढ़ा रहा हूँ। जो बच्चा किताबें पढ़ लेगा उसे लगेगा कि मैं वही पढ़ा रहा हूँ जो एनसीईआरटी में है, बात खत्म। क्या सोचना है इसके बारे में। या जिस बोर्ड से आपने नौवीं दसवीं ग्यारहवीं बारहवीं पास की है, वो किताबें आज भी अगर दोबारा से पढ़ लो ना, दिमाग यूं यादें ताज़ा हो जाएंगी, यादें ताज़ा। इस बात को आपको समझना होगा। तो चलिए क्वेश्चनों को करना सीखते हैं। पहला क्वेश्चन लिखता हूं मैं, ज़्यादा बातें नहीं करेंगे। आ, उम्मीद है सारे बच्चे क्वेश्चन ध्यान से सुनेंगे। मैं एक क्वेश्चन लिखता हूं, which one, which one is right, कौन सा सही है। तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा, आ, ये लिख दिया, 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 बेरिलियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम। इसके अंदर छोटा होता निशान, ग्रेटर देन का निशान, इक्वल का, इक्वल का, A option, B option, C option. अब इसे सॉल्यूशन करने का मैं तरीका बता रहा हूं, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन आ जाए कि विच वन इज राइट, परमाणु आकार, which one is right in atomic size, atomic size में कौन सा चीज सही है, परमाणु आकार का कौन सा क्रम सही है, इसके बारे में बेटा पूछा गया है। डीप क्वेश्चन करा रहा हूं आज मैं, चार पांच, ठीक है। तो अब एक चीज देखेंगे हम, बेटा मांगे कार। बच्चा कहता है सर हाँ ये हमें याद है, लेकिन थोड़ा याद करके बताओ कि बेटा मांगे कार इसको आपने ऐसे याद किया था या बेटा मांगे कार, बेटा मांगे कार ऐसे याद किया था, ऐसे याद किया था। तो जैसे याद किया था उसे वैसा लिखो। तो यहाँ पर लिखूंगा एक है बेटा, एक है मांगे, एक है कार। अब ऊपर छोटे परमाणु, फिर बड़े परमाणु, फिर और बड़े परमाणु। तो बड़ा कौन है? कैल्शियम। बड़ा कौन है? कैल्शियम। तो आंसर क्या आ गया? दो। सोचने की जरूरत ही नहीं है, इतना आसान क्वेश्चन है कि सोचने की आवश्यकता ही नहीं है। बस आपको ये याद होना चाहिए कि लाइन ऐसे है कि लाइन ऐसे है, ठीक है, ओके। लिखा हुआ मतलब ऐसे लिखा था आपने, तो ये लिखा हुआ ऐसे मिलेगा, लेकिन आपको तो ऐसे याद है ना, और जैसे याद है वही दिमाग में होना चाहिए, आंसर उसी से आएगा। बच्चा कहता है सर कोई और क्वेश्चन लीजिए, सेकंड क्वेश्चन करते हैं बिना देरी किए। दोबारा फिर बता देता हूं कौन सा परमाणु आकार का सही क्रम है, ये क्वेश्चन आ गया। इनको देख के आपको याद आया बेटा मांगे कार, बेटा मांगे कार, बेटा मांगे कार। फिर आपको याद आया ये तो हमने ऐसे पढ़ा था क्योंकि बेटा मांगे कार वाली लाइन ऐसी होती है, ठीक है। हम्म, यस, जुडिशरी एग्जाम के लिए भी ये काफ़ी है, मतलब हर एग्जाम के लिए। और मैं ऐसा क्यों कहता हूँ कि हर एग्जाम के लिए, क्या मैं बहुत मतलब क्या ये मैं कह रहा हूँ कि ये हर एग्जाम में आएगा? नहीं, ये एनसीईआरटी कह रही है। मैं आपको बार बार चीज़ें बताता हूँ कि मैं जो चीज़ें कवर कर रहा हूँ एनसीईआरटी की हैं, ठीक है, तो वो हर एग्जाम को कवर करती हैं। ऐसा मत सोचिए कि ऐसा मुझे मैंने कोई जादू किया है ना। एनसीईआरटी को आपके सामने थोड़ा सा छमका लगा दिया है, छोंक लगा दिया है, मतलब उसमें कुछ है ना, कोई जीरा वीरा डाल के वो हो गया। बेटा मांगे कार, तो इसमें छोटा कौन? बेरिलियम, बड़ा कौन? कैल्शियम, छोटा कौन? बेरिलियम, बड़ा कौन? कैल्शियम। बात खत्म। दूसरा क्वेश्चन करते हैं, मान लो इसको जाने दो, ये तो आसान था। दूसरा क्वेश्चन है वो थोड़ा खतरनाक होगा, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज भी बता दूं। कल हमने पढ़ा था ऐसे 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 परमाणु बड़े होते जाते हैं, और एक चीज ये भी बताई थी, बाएं से दाएं जाओगे परमाणु छोटे होते जाएंगे, लास्ट में गैसें हो जाएंगी। ये याद रखना, ऐसे और ऐसे, ठीक है। अब एक क्वेश्चन करते हैं, which one is right in atomic size, कौन सा एटॉमिक साइज में सही है, कौन सा परमाणु आकार में सही है, ऐसा पूछा है। कौन सा परमाणु आकार में सही है, ऐसा पूछा है। अब मैं यहाँ पर एक क्वेश्चन लिखूंगा, आ, मैंने लिख दिया मैग्नीशियम कार्बन, मैंने लिख दिया मैग्नीशियम कार्बन, मैंने लिख दिया मैग्नीशियम कार्बन, इसमें ये लगा दिया, इसमें ये लगा दिया, इसमें बराबर लगा दिया। ए ऑप्शन है, बी ऑप्शन है, सी ऑप्शन है। अब बच्चा कहता है सर ये तो अलग हो गया, ठीक है। यहाँ पर हमें याद रखना है कि ये तो अलग हो गया सर, इसे कैसे करें। अब मैं क्या करता हूँ, आपकी तरह जैसे आप बैठे हैं मैं आपकी तरफ पीठ कर लेता हूँ ताकि आपको लगे कि मैं भी आपके साथ ही बैठा हूँ ऐसे। तो हमें ये दिखाई पड़ रहा है कि इधर मैग्नीशियम है, कैल्शियम है। तो आपके दिमाग ने क्या कहा कि सर हमने थोड़ी टेबल याद आ रही है, आपने ऐसा ऐसा लिखवाया था कि हाँ सर लिखवाया था। तो बेटा मैग्नीशियम इस साइड में ना, हाँ सर, कार्बन इस साइड में ना, हाँ सर, तो इधर वाले बड़े हैं, ये बड़े भैया और ये छोटे हैं, तो इसका मतलब वो परमाणु बड़े हैं, इधर से इधर एटॉमिक साइज छोटा, तो एमजी क्या होता है, बड़ा होता है। ये ऑप्शन सही है, बात खत्म हो गया। तो जिस बच्चे ने ए आंसर दिया है वो सही है, मंजू ने सही आंसर दिया है, ओम प्रकाश ने सही आंसर दिया है, ठीक है, लगभग सभी बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, ठीक है, अमित ने भी, ठीक है, ओके। अब इसे मिटा देता हूं मैं, अगला क्वेश्चन और करते हैं। मैं कहूं कि परमाणु का आकार बताना बहुत आसान है, बस आपको ये याद रहे, जैसे मैं आपकी तरफ हो जाता हूं, आपके इस हाथ की तरफ बड़े परमाणु हैं और इस हाथ की तरफ छोटे परमाणु हैं, और इधर छोटे हैं और इधर परमाणु बड़े हैं, तो आपको लोकेशन सबकी पता है। कल को मैं ये कह दूं कि लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, इनमें कौन बड़ा? पोटेशियम बड़ा, लिथियम छोटा है और इधर कार्बन छोटा है। अगर मैं कह दूं आयरन इधर है और नाइट्रोजन इधर है, तो नाइट्रोजन तो इधर है, नाइट्रोजन छोटी है, ये बड़ा है, इधर वाले एटम बड़े होते हैं, इधर वाले छोटे। अगर Fe और N बोल दिया जाए तो Fe बड़ा है, क्यों? Fe इधर है, आयरन इधर है, बात खत्म। परमाणु आकार बताना बहुत आसान है।
एक क्वेश्चन और करते हैं, वो क्वेश्चन आप कर पाए तो मैं समझूंगा कि आपको परमाणु आकार बताना आ गया है, ठीक है। आ, मैं लिख दूंगा scandium titanium vanadium, scandium titanium vanadium, scandium titanium vanadium, ऐसे किया, ऐसे किया और ऐसे किया, ये हो गया। इस क्वेश्चन को कर लिया। तो इसमें ऑप्शन ए है, बी है, सी है। तो आप मुझे ये बताओ कि मैंने आपको एक लाइन लिखाई थी, शक्ति वक्र लिखाई थी ना। बच्चे लोग ध्यान रखेंगे कि मैंने आपको बताया था शक्ति वक्र है ना, वो लाइन ऐसे ही थी और ये भी ऐसे ही लिखे हुए हैं। वो लाइन ऐसी थी, ये भी ऐसे ही लिखे हुए हैं। और जिस बच्चे ने ए आंसर दिया है अब की बार फिर से वो सही है। ऐसा नहीं कि मैं हर बार यही आंसर देता हूँ। उन बच्चों ने फिर कहा है, मिथिलेश है, के आर है, आ, मंजू है, विनोद है, आ, सोनू, ठीक है। हम्म आ, नितिन आप वो सिद्धांत मैं तब बताऊंगा जब परमाणु आकार कराऊंगा, ठीक है नितिन। हाँ वापिस आते हैं, शक्ति वक्र, शक्ति वक्र, शक्ति वक्र, ये हो गया, ये हो गया। ये लाइन ऐसी जा रही तो ऐसा ही होगा। अब एक बहुत ही प्यारी बात, एक क्वेश्चन है जो थोड़ा सा हटके है, थोड़ा सा स्पेशल है। हाँ प्रमोद, आप वो सिद्धांत मैं तब बताऊंगा जब मैं परमाणु संरचना, एटॉमिक स्ट्रक्चर नाम का एक लेसन कराऊंगा, ठीक है। प्लीज ये दोबारा मत पूछिए, जो चैप्टर आएगा वो तभी कराऊंगा मैं। परमाणु संरचना नहीं पढ़ रहे हैं हम, हम आवर्त सारणी पढ़ रहे हैं। अब एक क्वेश्चन पढ़ेंगे, स्पेशल क्वेश्चन। अब क्या पढ़ेंगे, एक स्पेशल क्वेश्चन पढ़ते हैं, एक विशेष क्वेश्चन। वो विशेष क्वेश्चन क्या है? विशेष क्वेश्चन ये है कि अगर इनके बारे में पूछा जाए, आपको नौ तत्वों के बारे में बताया था मैंने, बताया था ना कि नौ तत्व पाए जाते हैं मेंडेलीफ की आवर्त सारणी में। वो नौ तत्व कौन कौन से थे? वो थे आ, फिर को नी रुकावट राह पड़े ओस में इधर पिटाई होगी, ये था ना। थोड़ा सा इसका मैं ट्रिक भी लिख लूंगा, ठीक है। तो यहां पे लिख दूंगा फिर और यहां को नी और फिर रुकावट और फिर राह पड़े और फिर आता है ओस में इधर पिटाई होगी। बेटा ये थोड़ा सा मैं एक बार रटवाऊंगा, इसे आपको याद रखना है, क्योंकि अगर ये आ गया तो इस पर ये वाला रूल अप्लाई नहीं होता जो मैंने बताया था कि परमाणु छोटे होते जाते हैं। तो बच्चा कहता है सर ये तो ऐसी लाइनें हैं, तो सर ये ऐसे होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए, ऐसे होना चाहिए। हाँ बेटा ये ऐसे नहीं होता। दोबारा फिर से मैं आपको एक चीज बताता हूँ क्यों नहीं होता, ठीक है। फिर एक क्वेश्चन करेंगे हम, ठीक है। तो परमाणु इधर से इधर छोटे होते जाते हैं, लेकिन ये छोटे नहीं, ये बराबर रहते हैं, ये बराबर रहते हैं, लगभग बराबर रहते हैं, लगभग बराबर रहते हैं, ठीक है। ये चीज हमें याद रखना है।
अब हमें यहाँ पर एक चीज याद रखना है कि जब इन नौ तत्वों की बात होती है और इनकी ट्रिक क्या है, फिर कोनी एक जैसे होते हैं साइज में, ये तीनों साइज में एक जैसे होते हैं और इनका कारण होता है इनकी लैटिस एनर्जी, इनकी जालक ऊर्जा, जिसके बारे में हम डिटेल में नहीं जाएंगे। लेकिन परमाणु आकार का क्वेश्चन आता है, अगर परमाणु आकार का क्वेश्चन आता है तो आपको इस बारे में थोड़ा सा याद रखना, ठीक है। तो फिर कोनी रुकावट राह पड़े, ओस में इधर पिटाई होगी, फिर कोनी रुकावट राह पड़े, ओस में इधर पिटाई होगी। Equal size, equal size, equal size के होते हैं। अब मैं क्वेश्चन लिखता हूं, वो क्वेश्चन आप करना, क्योंकि क्वेश्चन वो आया हुआ क्वेश्चन करा रहा हूं मैं, आरआरबी का जेई का क्वेश्चन है वो, वो क्वेश्चन लिखा रहा हूं मैं। Which one is accurate in atomic size, कौन सा एटॉमिक साइज में एक्यूरेट है, तो यहां पर लिखेंगे कौन परमाणु संरचना में, कौन सा है जो परमाणु संरचना में सही है, ये पूछा है। तो अब ऑप्शन लिखता हूं मैं, ओस में इधर पिटाई होगी, ओस में इधर पिटाई होगी, आई आर है ये, ठीक है। मैं दो ही ऑप्शन लिख देता हूं, एक ऑप्शन ये था और एक ये था इक्वल वाला। तो ए ऑप्शन और बी ऑप्शन कौन सा आएगा, बी ऑप्शन आएगा। तो याद रखना है लगभग बराबर आकार होता है इनका, बाकी सब जगह वही रहेगा जो आप जानते हैं। इधर से इधर परमाणु आकार बराबर रहेगा, क्योंकि ये चीज मैंने आपको करवाई है तो आपको इसे याद करना पड़ेगा कि ऐसा होता है। ओके, तो I think get the point. यानी हर जगह रूल लगेगा कि इधर छोटे होते जाएंगे, लेकिन ये छोटे होते नहीं जाएंगे, ये तीन बस बराबर रहते हैं, उसके बाद थोड़ा सा सेम रहता है। तो उम्मीद है आप इस क्वेश्चन को थोड़ा मतलब याद कर लेंगे कि तीन कौन कौन से हैं। फिर कोनी एक जैसे होते हैं, रुकावट राह पड़े एक जैसे साइज के होते हैं, ओस में इधर पिटाई होगी एक जैसे साइज के होते हैं। ठीक है, मैं बड़ा लिखूंगा, मोबाइल को टेढ़ा करके देखेंगे तो अच्छा लगेगा। ठीक है, मैं इसे मिटा देता हूं। हमारा एटॉमिक साइज का काम हो गया। ठीक है, अब इसका और क्वेश्चन नहीं करेंगे। अब आता है एक क्वेश्चन जिसे बोलते हैं क्रियाशीलता, कौन ज्यादा क्रियाशील है, कौन कम, कौन कम क्रियाशील है। मैं कह दूं कि एक तो है लिथियम और मैं कह दूं एक है टंगस्टन, कौन ज्यादा क्रियाशील है? भाई बहुत आसान है ये तो क्वेश्चन, इतना आसान है क्योंकि आपको अगर ये आता है ना जो अभी भी पढ़ाया है तो आपको क्रियाशीलता भी आता है। क्रियाशीलता का संबंध परमाणु के आकार से है। क्रियाशीलता का संबंध किससे है? परमाणु के आकार से है। कैसे है उसके बारे में बात करते हैं। मैं इसे मिटा देता हूं। हमारा आज का दूसरा टॉपिक स्टार्ट हो गया, reactivity of atom. Reactivity of atom, atom की रिएक्टिविटी क्या होती है? तो यहां पर लिख देंगे रिएक्टिविटी ऑफ एटम।
तो क्या तैयार हैं आप रिएक्टिविटी ऑफ एटम के लिए? जी हाँ। तो यहाँ पे लिख दूंगा रिएक्टिविटी ऑफ एटम, परमाणु की क्रियाशीलता। परमाणु की क्रियाशीलता की बात करेंगे, कौन सा परमाणु क्रियाशील है, है ना। तो मैं आपको ऐसे कह दूं कि तीन परमाणु हैं, तीन परमाणु में कौन एक्टिव है? ये एक्टिव है। ये एक्टिव क्यों है? क्योंकि स्मॉल इन साइज, ये साइज में बहुत स्मॉल है, यानी छोटा, और उसके बाद लिखेंगे खोटा। आपको शायद याद आता होगा, तीन भाई बहन है, ये सबसे छोटा है और ये सबसे खोटा है। आपको पता है कि छोटा बच्चा कितना एक्टिव होता है, कितना क्रियाशील होता है। वही बात परमाणु में भी है, परमाणु जितना छोटा होगा उतना ही क्रियाशील होगा, परमाणु जितना बड़ा होगा उतना ही कम क्रियाशील होगा। ये बात याद रखना है। अब बच्चा कहता है सर हमें तो याद है कि परमाणु कौन बड़ा होता है कौन छोटा होता है, है ना। तो मैं आपके सामने तीन चीजें लिखता हूँ, लिथियम है, सोडियम है, पोटेशियम है। तो यहाँ पे ऐसे लिख दूंगा कौन ज्यादा एक्टिव है, कौन ज्यादा क्रियाशील है। तो बच्चा कहता है सर लिथियम छोटा होता है। और एक चीज आप ये याद रखो, ये लिखा कैसे गया था, जब मैंने लिखवाया था ये ऐसे लिखा था, हलीना ने कहा, ये छोटा है, ये उससे बड़ा है और ये सबसे बड़ा है, है ना। ये छोटा है, बड़ा है, ये उससे बड़ा है, तो ये एक्टिव है। लिथियम सबसे ज्यादा एक्टिव होता है, सबसे एक्टिव धातु होती है, इसीलिए लिथियम सबसे एक्टिव है, इसीलिए घड़ी का सेल लिथियम से बनता है, क्योंकि लिथियम का सेल कई दिन तक चार्ज रह सकता है। मोबाइल की बैटरी होती है लिथियम आयन बैटरी कहलाती है, क्योंकि वो बहुत एक्टिव होती है। तो याद रखना है लिथियम बहुत एक्टिव है। ओके, ये हो गया। अब एक और क्वेश्चन करते हैं, वो और अच्छा लगेगा आपको, उसमें थोड़े अपवाद है वो हम बाद में करेंगे, लेकिन फिलहाल आपको ऐसे बता दूं मैं, बेटा मांगे कार, ऐसे किया ऐसे किया, बेटा मांगे कार, ऐसे सॉरी ऐसे ऐसे, ए ऑप्शन है बी ऑप्शन है। मैं ऐसे कह दूं इस क्वेश्चन में आपको ये बताना है कौन ज्यादा, कौन सा रिएक्टिविटी का, रिएक्टिविटी बोले तो सक्रियता का, कौन सा सक्रियता का सही क्रम है, बच्चा इसे बताएगा कौन सा सक्रियता का सही क्रम होता है। तो इनमें सक्रियता का सही क्रम कौन सा है? तो बच्चा कहता है सर हमने तो इसे ऐसे याद किया है, मैं इसको मिटो दूं, यानी लाइनें आपको कैसे ही मिले पर आप अड़े रहना कि हमने जैसे याद किया है हम तो वैसे लिखेंगे। तो यहां पर आपने इसे ऐसे याद किया है, बेटा मांगे कार। अब कई बच्चे है ना इसे सही कर देंगे, कई इसे सही कर देंगे, बहुत राज की बात है। पहले आपको परमाणु आकार पता लगाना होगा, तब आपको रिएक्टिविटी का पता चलेगा। कोई भी लाइन होती है उसका प-, इसको मैं ऐसे लिखूंगा, बेटा मांगे कार, ये छोटा ये बड़ा ये बड़ा, तो ज्यादा रिएक्टिव कौन, ये, ज्यादा रिएक्टिव कौन, ये, तो ज्यादा रिएक्टिव कौन है, बेरिलियम। तो बेरिलियम ज्यादा रिएक्टिव है, तो जिन्होंने ए आंसर दिया है वो सही है।
जिन्होंने ए आंसर दिया है वो बिल्कुल सही है। यस, आ, सही आंसर देने वालों में सचिन है, मिथिलेश है और विशाल है, मंजू है, प्रकाश है, ठीक है। आ, वापिस आते हैं, उम्मीद है ये क्वेश्चन समझ आ गया, और नहीं आया तो एक क्वेश्चन और करा देता हूं, फिर हम अगले टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे, और जो कि है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। बहुत आसान है ये। एक और करते हैं रिएक्टिविटी का क्वेश्चन। जैसे मैं आपको डायरेक्ट ही पूछ लेता हूँ, मैं एक तो लिख देता हूँ आयरन और एक लिख देता हूँ मैं नाइट्रोजन, इनमें कौन ज़्यादा एक्टिव है? तो पहले तो आपको ये पता लगाना पड़ेगा इनमें कौन ज़्यादा एक्टिव है, ए या बी, ये बताना है। तो आपको तो ये याद रखना है इनमें दोनों में कौन ज़्यादा एक्टिव है। अब ये थोड़ी सी, और ये परमाणु की बात की है, अणु की बात नहीं की बेटा। एक बच्चा कहेगा सर नाइट्रोजन थोड़ी इनएक्टिव गैस में आती है, ज़्यादा एक्टिव नहीं होती, क्योंकि नाइट्रोजन के सर तीन बॉन्ड पाए जाते हैं, इसीलिए सर अठहत्तर प्रतिशत होती है। ये बेटा चैप्टर कराऊंगा मैं आपको अलग, जो बॉन्डिंग के नाम से होगा, अभी इसे नहीं पढ़ेंगे। आप यहाँ पे आओ, परमाणु की बात करो, कौन सा परमाणु बड़ा है, तो शायद आपको फिर मैं आपकी तरह हो जाऊंगा, मैं एक टेबल का कल्पना करूंगा, मैं सोचूंगा कि मैंने टेबल ऐसे पढ़ी थी, ऐसे पढ़ी थी ना, आपका दिमाग है ना वो विजुअलाइजेशन करना चाहिए। शायद आयरन आपने यहाँ पढ़ा था, नाइट्रोजन यहाँ पढ़ा था, तो ये परमाणु बड़ा है और ये परमाणु छोटा है, तो ये ज्यादा क्या है, एक्टिव है। तो ज्यादा एक्टिव कौन है, नाइट्रोजन है, बी। ज्यादा एक्टिव कौन है, बी है। इन दोनों में ध्यान रखना, परमाणु की बात की है, अणु की बात नहीं की। परमाणु की बात की है, अणु की बात नहीं की है। तो सचिन थोड़ा सा इसमें आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। सचिन, कोमल और ओम प्रकाश। नाइट्रोजन क्यों बोला मैंने? मैंने परमाणु बोला है, अणु नहीं है। हाँ, अगर ऐसा होता, ऐसा होता तो आयरन ज्यादा एक्टिव था, ये तो एक्टिव है ही नहीं, एन टू नहीं है, ये सिर्फ नाइट्रोजन है। तो ये परमाणु छोटा है, छोटा है तो ज्यादा एक्टिव है, तो ज्यादा एक्टिव कौन है, बी है। ज्यादा एक्टिव कौन है, बी। ओके, आ, अब हम आगे बढ़ते हैं, ये मिटो देते हैं। हमारा अब टॉपिक आ गया ई एन। ई एन का मतलब होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, यहां लिख देता हूं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, विद्युत ऋणता, विद्युत ऋणता। मैं इसकी परिभाषा लिखता हूं। ये कोई एटम है।
और ये एटम है, इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन है, और अब ये एक एटम है, इसके चारों ओर भी इलेक्ट्रॉन है। ये एटम आपको क्या दिखाई दे रहा है सर? ये एटम बड़ा है और इन दोनों के बीच है इलेक्ट्रॉन। इन इलेक्ट्रॉनों को कौन ज्यादा खींचेगा? इन इलेक्ट्रॉनों को कौन ज्यादा खींचेगा, ए वाला या बी वाला? पहले मैं ये भूमिका तैयार कर देता हूं, उसके बाद इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पढ़ना हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। दोनों चीजें हम ऐसा लिखेंगे। हमें समझना है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी यानी विद्युत ऋणता। हमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी या विद्युत ऋणता दोनों लिखेंगे। तो ये परमाणु छोटा है, ये परमाणु बड़ा है, ये परमाणु छोटा है, ये परमाणु बड़ा है। कौन सा इन इलेक्ट्रॉनों को ज्यादा खींचेगा? छोटा परमाणु ज्यादा खींचेगा। छोटे परमाणु की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है। बच्चा कहता है सर कैसे और क्यों? ध्यान से सुनिएगा। ये दो इलेक्ट्रॉन हैं, इलेक्ट्रॉन को कौन खींचेगा? पॉजिटिव चार्ज, धनावेश। धनावेश इनको खींच लेगा क्योंकि बीच में एक ही इलेक्ट्रॉन का फासला है, यानी ये इसको रोकेगा नहीं, ये कह देगा कि चलो तू खींच ले इस इलेक्ट्रॉन को, कोई बात नहीं, मैं ज्यादा नहीं रोकूंगा तुझे। लेकिन जब ये है ना, एक तो इनके बीच की दूरी ज्यादा हो गई और बीच में देखो इलेक्ट्रॉनों का ये और लेवल आ गया। अब ये इलेक्ट्रॉन इसको रिपल्स भी करेंगे, दूर भगाएंगे, इलेक्ट्रॉन को इलेक्ट्रॉन थोड़े ना आने देगा। तो इनके बीच में ज्यादातर आकर्षण नहीं है, ये रीजन होता है। इसका मैंने मेन रीजन बताया है, लेकिन आपको याद क्या करना है कि छोटे परमाणु हैं वो इलेक्ट्रॉन के ज्यादा नजदीक होते हैं, वो ज्यादा खींचते हैं। लेकिन असली कारण क्या है, ये शील्ड बना दी इन्होंने, एक दो, अब ये इसके वश में नहीं है, ये पॉजिटिव चार्ज इस इलेक्ट्रॉन को अब नहीं खींचेगा। अब मैं आपको एक डेफिनेशन लिखाता हूं, इलेक्ट्रॉन की डेफिनेशन हम लिखेंगे, ठीक है। हम्म, तो इसकी डेफिनेशन लिख रहा हूं, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है? बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचने की क्षमता, बॉन्ड को अपनी ओर, बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को, बंध के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने की क्षमता इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहलाती है। तो यहां पे लिखेंगे बंध के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने की प्रवृत्ति, बंध के इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचने की प्रवृत्ति या क्षमता ई एन कहलाती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहलाती है, विद्युत ऋणता कहलाती है। अब English में लिखूंगा, To attract, to attract bonded electron, to attract bonded electron क्या कहलाता है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अच्छा, अब ये छोटा परमाणु है, इन इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींच लेगा और खींच के इसके ऊपर हल्का सा नेगेटिव चार्ज आ जाएगा, ऋणात्मक आवेश आ जाएगा। ऋणात्मक आने से इसे इसको क्या बोल दिया? विद्युत ऋणी बोल दिया। और विद्युत ऋणी बोलने के बाद इसे इलेक्ट्रोनेगेटिव भी बोल दिया। तो ये चीज मैंने सिर्फ समझाई है ताकि थोड़ा डीप हो जाए, क्वेश्चन तो अब आएगा। हमने ये समझ लिया है, हमने ये समझ लिया है कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है। परमाणु होते हैं छोटे और बड़े। छोटे परमाणु बंध के इलेक्ट्रॉन को, इनके बीच का बॉन्ड है ये दरअसल दो इलेक्ट्रॉन, ठीक है, बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने की टेंडेंसी, क्षमता, to attract the bonded electron, बंध के इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर खींचने की क्षमता। अब इलेक्ट्रॉन इधर चले गए तो इलेक्ट्रॉनों से क्या आ गया? ऋणावेश, इसलिए विद्युत ऋणी, इसीलिए इलेक्ट्रोनेगेटिव। तो दैट इज इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। वो क्या होता है? इलेक्ट्रोनेगेटिव। अब हमें ये चीज ध्यान रखनी है दोनों के अंदर कि ये छोटा परमाणु है, ये बड़ा परमाणु है। तो ये बताना तो आ गया कि छोटे परमाणु विद्युत ऋणी होते हैं क्योंकि वो ऋणावेश होते हैं, क्योंकि वो खींच लेते हैं इलेक्ट्रॉन को। वैसे वो ऋणावेशित नहीं होते पर बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को खींच लेते हैं। तो छोटे परमाणु क्या करते हैं? बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को जल्दी खींचते हैं क्योंकि पॉजिटिव और इसके बीच के बस एक ही बाधा है। इसके और इसके बीच में देखो एक ये लेवल है, एक ये लेवल है, तो ये बात ही नहीं करने देता। ये इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन के दुश्मन है। जैसे गली में एक कुत्ता है और ये मालिक दो कुत्तों को पालना चाहता है, पाल लेगा, लेकिन ये मालिक है, ये दो कुत्ते हैं, दो को और लाना चाहता है तो ये भौंकेंगे, ये कहेंगे नहीं आना। तो इसका मतलब है कि बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों का ये विरोध कर रहे हैं, शील्डिंग हो रही है, ऐसा याद रखना है। तो ये से भूल जाओ, ये मैंने क्या बताया। वापिस आते हैं, टू अट्रैक्ट बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन क्या कहलाता है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। अब हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का एक क्वेश्चन करते हैं। अगर वो क्वेश्चन कराऊंगा एक दो तीन चार, वो क्वेश्चन आप कर पाए तो समझ लीजिए इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डन, बहुत आसान है। कैसे? आ, फिलहाल मैं इसे मिटो देता हूं और इसके दो चार क्वेश्चन करते हैं। हम्म, अगला क्वेश्चन करते हैं हम। आ, which one has maximum electronegativity, किसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होती है? ऑप्शन लिख रहा हूं ए बी सी डी। इसमें सीजियम लिख दिया, इसमें कैल्शियम लिख दिया, और इसमें फ्लोरीन लिख दिया, और इसमें हाइड्रोजन लिख दिया। ये क्वेश्चन आ गया, ये हो गए।
हमारा क्वेश्चन है which one has maximum EN, यानी सबसे ज्यादा विद्युत ऋणता, ऐसा पूछा है। सबसे ज्यादा विद्युत ऋणी कौन है? तो बेटा विद्युत ऋणी तो वो है जो सबसे छोटा, सबसे छोटा यानी जो स्मॉलेस्ट है, जो स्मॉलेस्ट एटम है वो क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को खींचेगा और उस पर नेगेटिव आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, इनमें छोटा परमाणु ढूंढना है। क्या ढूंढना है? छोटा। दोबारा फिर से सुनना, विद्युत ऋणी पूछा है। और आप जानते हैं कि हाइड्रोजन तो पॉजिटिव होता है, अमल क्षार में सुना होगा एच पॉजिटिव, तो ये तो पॉजिटिव ही होता है, तो इसे तो आप छेड़ नहीं सकते, ये आंसर नहीं आएगा। जिन बच्चों ने ये आंसर दिया है वो इस बात का दुख ना करें कि हमारा गलत हो गया, लेकिन आज उनको एक बात पता चल गई कि हाइड्रोजन पॉजिटिव होता है। हाइड्रोजन कैसा होता है? पॉजिटिव। तो ये तो आंसर आएगा नहीं, हमेशा के लिए याद रखना। बाकी बचे ये तीन, तो इनमें पूछा है कि कौन नेगेटिव होता है। अब, अब मैंने आपको periodic table में इतना टाइम क्यों लगाया है, मैं बार-बार periodic table के पीछे इतना क्यों पड़ा हुआ हूं, ताकि आपको periodic table की बाल की खाल निकालना आ जाए। अब मैं सोचूंगा कि ये क्वेश्चन मेरे लिए नया है, ठीक है, तो नया है तो मैं क्या करूंगा, ऐसे पलट जाऊंगा और इसको मैं टेबल बनाऊंगा, ऐसे ऐसे बनाऊंगा, यहां फिर बनाऊंगा ऐसे, और फिर बनाऊंगा ऐसे। सीजियम कहां पढ़ा था आपने? यहां पढ़ा था। कैल्शियम कहां पढ़ा था आपने? यहां पढ़ा था। और फ्लोरीन कहां पढ़ा था? यहां पढ़ा था। याद आ रहा होगा, है ना? तो यहां पर एक चीज याद रखनी है, सीजियम इधर है तो जितना बड़ा एटम है वो उतना पॉजिटिव होता है, याद रहेगा। जितना बड़ा एटम है उतना ही क्या होता है, पॉजिटिव होता है, और जितना छोटा एटम होता है उतना ही नेगेटिव होता है। तो जिन्होंने एफ आंसर दिया है, जिन्होंने सी आंसर दिया है, वो बच्चे बिल्कुल सही हैं। नावेद, ओम प्रकाश और ऋषि, अमित, ठीक है, और लड्डू, मोती, मोटी है या मोती है पता नहीं क्या नाम है, जो भी है, ठीक है। तो इन्होंने सही आंसर दिया है। हाँ, आई होप, मतलब बहुत प्यारी चीज है। Electronegativity, electropositivity is very simple. आप समझ गए होंगे कि ये क्वेश्चन बहुत आसान है। हमने ईएन भी पढ़ लिया, पता ही नहीं चला कि कब हमने ईएन पढ़ लिया। और ये लिखने के बाद शौर्य शक्तिमान। अब आते हैं आवेश। मैं आपको एक सारणी करा रहा हूं और इस सारणी को आप अभी याद कर लेना, और मैं आपको बाद में एक चैप्टर कराऊंगा और उस चैप्टर का नाम होगा, उस चैप्टर को बोला जाएगा आ, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैं वो आपको बाद में कराऊंगा, लेकिन पहले मैं एक टेबल याद करा रहा हूं, ठीक है। तो एग्जाम्पल आपको सारी टेबल मैंने याद करवाई है। टेबल के बारे में एक खास चीज बताऊं आपको, टेबल के अंदर एक खास चीज, ये टेबल थी आपकी ऐसी, ठीक है। तो ये वाला हिस्सा पॉजिटिव है, ये थोड़ा कम पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, और ये क्या है, थोड़ा सा पॉजिटिव है। तो मैं आपको सारी चीजें कराऊंगा आज। ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है। तो देखो जैसे इधर गए परमाणु छोटे हो गए, तो ये हिस्सा नेगेटिव तत्वों का है, इलेक्ट्रोनेगेटिव। फिर पॉजिटिव आ गए क्योंकि इधर बड़े तत्व होते हैं नीचे, फिर इधर और बड़े और बड़े और बड़े, तो ज्यादा पॉजिटिव एस ब्लॉक में होते हैं। एस ब्लॉक के तत्व क्या होते हैं, पॉजिटिव होते हैं। एक्सेप्शन मैं इसलिए नहीं करवाऊंगा क्योंकि एक्सेप्शन का चैप्टर ही लगाएगा, जब मैं आवेश कराऊंगा तब कराऊंगा, ठीक है। अब मैं इसे मिटा देता हूं। कौन सा टॉपिक मुझे कब कराना है मुझे पता है, प्लीज आप अभी का भी बीच में ऐसे मत टोकिएगा मुझे, ठीक है। ओके, अब एक टेबल पढ़नी है हमें, उसमें खूब सारी ये चार्ज है, वो हाथों हाथ आज लिखवा देता हूं और आपको हमेशा के लिए वो चार्ज याद करना है, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में आपकी सवाल का जवाब मिलेगा मिस्टर मयंक। ऐसा कोई टॉपिक मैं छोड़ूंगा ही नहीं जो बच जाए, पर मैं ये नहीं कर सकता कि जो चैप्टर पढ़ा रहा हूँ उसके बीच में दूसरा चैप्टर लेके आ जाऊं। इससे जो बेचारे शुरू के लेवल के बच्चे हैं जिन्होंने शुरुआत ही की है Chemistry की, उनको दिक्कत हो जाती है। मुझे सब बच्चों को साथ लेके चलना होता है। तो अब मैं एक टेबल लिखवा रहा हूँ, टेबल ऑफ चार्ज। ये टेबल है ना, थोड़ी सी मतलब 90% है ना एग्जाम में आ जाती है, 90% एग्जाम में इसे आ जाती है। ये आप याद कर पाएंगे कैसे? अगर चार्ज की टेबल किसी बच्चे को याद करनी है और मान लो वो Chemistry जिंदगी में पहली बार पढ़ रहा है, तो उसे घबराने की जरूरत नहीं है। उसने आवर्त सारणी पढ़ ली है, मैंने जैसे पढ़ाया है, तो वो इस टेबल को आसानी से याद कर लेगा। कैसे पूछो, कैसे पूछो, कैसे? ऐसे। तो यहां पर लिखूंगा सबसे पहले प्लस एक जिसका चार्ज होता है वो वही है जो आप छोड़ के आ गए। हलीना ने कहा रूबी सजे, plus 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 plus. और ये बाद में बताऊंगा कि ऐसा क्यों। ये एफ आर को मैंने प्लस नहीं लिखा, क्यों, क्यों नहीं लिखा सर? तो बेटा फ्रांसियम तो रेडियो एक्टिव है, फ्रांसियम क्या है? रेडियो एक्टिव। और रेडियो एक्टिव के एक्सपर्ट हैं हमारे नितिन सर, वो रेडियो एक्टिव के बारे में ज्यादा जानते हैं। तो रेडियो एक्टिव होता है वो विकिरणें छोड़ता रहता है, plus minus, sorry alpha beta gamma, है ना, जो धनात्मक होती हैं ऋणात्मक होती हैं। तो ये सारे प्लस एक वाले चार्ज के हैं। उसके बाद लिख रहा हूं प्लस दो।
उसके बाद क्या लिख रहा हूं, प्लस दो। प्लस दो वाले कौन से हैं वो लिखना है। बेटा, मांगे, कार, सुंदर, बाप, रोए, ये नहीं आएगा क्योंकि ये रेडियो एक्टिव है। बाकी सब पे two positive, two positive, two positive, two positive, two positive. उसके बाद आता है प्लस तीन वाले चार्ज। तो प्लस तीन वाला मैं इधर आ जाता हूं, ठीक है, थोड़ा दूर क्यों बनाया मैं बताऊंगा। प्लस तीन वाले हैं बैंगन, आलू, गाजर। अब बैंगन आलू गाजर इतना ही लिखा, आगे नहीं लिखा, जरूरत नहीं है। तो ये क्या होता है, three positive, three positive, three positive. Plus चार वाले कौन है, प्लस चार वाले हैं काशी। काशी भी प्लस चार, प्लस चार, कातिया का दुश्मन काशी। और उसके बाद, उसके बाद आएंगे आ, माइनस तीन, यानी सुबह तीन बजे कोई उठा और उसका मूड खराब हो गया। सुबह कोई तीन बजे उठता है उसका मूड खराब रहता है क्योंकि नींद पूरी होती नहीं है। तो तीन वाला कौन सा आएगा, नाना पाटेकर, ये भी थ्री नेगेटिव, ये भी थ्री नेगेटिव। उसके बाद आता है माइनस टू। माइनस टू वाले कौन हैं, ओ स, O two negative, S two negative. उसके बाद आता है माइनस वन, ये है फिर और कल और बाहर और आई, ये नेगेटिव। एक ऐसे भी हैं जिनका कोई चार्ज नहीं होता, एक ऐसे भी हैं जिनका कोई चार्ज नहीं होता। हे नेता और कर्मचारी जिंदा रहो, ये जो पंक्ति है ना, इसका जीरो चार्ज होता है, इसका कोई आवेश नहीं होता। और साथ ही साथ एक बात और आपको याद रख लेनी है, कोई कह दे CO2 पे कितना चार्ज है, जीरो, H2O पे कितना है, जीरो, और H2 पे कितना है, जीरो, N2 पे कितना है, जीरो। कोई अणु है उस पे कोई आवेश नहीं होता, वो निरावेशित होता है। तो हमें प्लस एक वाली लाइन पहले से याद है। आपने जो आवर्त सारणी की पहली चीज पढ़ी है वो क्या है, प्लस वन, फिर दो है वो प्लस टू, फिर तीन है वो प्लस तीन, चार है वो प्लस चार, और उसके बाद माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, ठीक है। तो ये हमें याद रखना है, प्लस तीन, प्लस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, ठीक है, ओके, ये हो गया। तो बच्चा कहता है सर क्या इतनी ही है, दोबारा फिर मैं बताऊंगा ये क्यों करा रहा हूं मैं। अब यहां पे आते हैं, ये जो यहां लिखा था मैंने, जैसे शक्ति, जैसे यारी जरा निभा, और जैसे ला हफ ता वरना रे, शक्ति वक्र, शक्ति वक्र।
मैं फिर को नी कहूं जी, ऐसा, बाकी मैंने नहीं लिखे। और एक चीज यहां पे लिख देता हूं, लैंथेनाइड एक्टिनाइड थे यहां, क्या थे? लैंथेनाइड एक्टिनाइड। दोबारा फिर से सुनेंगे। दरअसल आवर्त सारणी में इसलिए इतना जोर दिया कि आवर्त सारणी में हजारों क्वेश्चन है। आवर्त सारणी तो एक मैदान है, एक फुटबॉल का मैदान है जहां आप जितना दौड़ोगे उतने सारे क्वेश्चन, लेकिन हम सब दौड़ लेंगे। इसलिए इस टॉपिक से एक बार हटने का सवाल ही नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि मुझे मालूम है कि आवर्त सारणी कितने काम की है और मैं नहीं चाहता कि एक बच्चा छूटा सुरक्षा चक्कर टूटा। प्लस एक वाली लाइन याद हो गई, प्लस टू वाली लाइन याद हो गई, प्लस तीन वाली लाइन याद हो गई, प्लस चार वाली लाइन काशी, और उसके बाद तीन वाली लाइन नाना पाटेकर, नाना पाटेकर के बाद ओस, ओस के बाद क्या है? फिर कल बाहर आई, फिर कल बाहर आई, ठीक है। और उसके बाद हम लिखेंगे हे नेता और कर्मचारी जिंदा रहो, ये हो गया। उनका कोई आवेश नहीं होता। अब CO2 का भी चार्ज जीरो होता है, H2 का भी चार्ज जीरो होता है, H2 का भी जीरो, N2 का भी जीरो। अब इनका क्या होता है? तो यहां पे लिखेंगे इनका कॉमन होता है, सामान्य होता है, वो आपको याद रखना है प्लस टू, यानी डी ब्लॉक की सामान्य आवेश, डी ब्लॉक का सामान्य आवेश कितना होता है ये पूछा जाता है। सामान्य आवेश मतलब इसका जनरल चार्ज कितना है, ठीक है। तो कितना है? प्लस टू। अब इसका कितना है? ये तो एफ ब्लॉक है, ये क्या है? F block. एफ ब्लॉक का चार्ज केवल और केवल एक चीज याद रखनी है, प्लस तीन होता है ओनली। बड़ी ये ध्यान रखना है, ये एग्जाम में आ जाए। ओनली तो मत लिखना, कुछ अपवाद होते हैं वो हम बाद में करेंगे जब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पढ़ेंगे। अब आपको सारा क्लियर हो गया, प्लस कौन है, माइनस कौन है, प्लस एक, प्लस दो, प्लस तीन, प्लस चार। देखो एक दो तीन चार तीन दो एक, एक दो तीन चार तीन दो एक, एक दो तीन चार पॉजिटिव है, तीन दो एक नेगेटिव है, एक दो तीन चार तीन दो एक, एक दो तीन चार तीन दो एक, और ये क्या हो गया? जीरो। और यहाँ पर ये चीज क्या कहलाएगा? टू पॉजिटिव। ये क्या कहलाएगा? टू पॉजिटिव। और टू पॉजिटिव लिखने के बाद ये क्या है? थ्री पॉजिटिव। इसे बोल दिया थ्री पॉजिटिव यानी एफ ब्लॉक। थ्री पॉजिटिव को क्या कहा जाएगा? एफ ब्लॉक कहा जाएगा। एक बार इसके आवर्त सारणी को आप मनी मन रिपीट कर लीजिए, दर्शन कर लीजिए, ताकि मैं इसके दोबारा फिर से बता दूं। इसके क्वेश्चन सी एच एस एल में आते हैं, एम टी एस में आते हैं, यूपीएससी में भी आते हैं, तो इससे बड़ा एग्जाम तो कोई नहीं होता ना।
नौ लेक्चर हो गए, हर लेक्चर में जवाब दे रहा हूँ कि हर एग्जाम में ये आते हैं। सिलेबस पूरा हो जाएगा तो क्या मैं यही बताता रहूँगा कि ये किस में आते हैं किस में नहीं आते हैं? पता नहीं तुम्हारा पढ़ाई में मन क्यों नहीं लगता। तो टू का चार्ज जीरो कैसे है? हाँ ये तो बाद में बताऊंगा बेटा। तो ये हो गया प्लस वन वाले, प्लस टू वाले, कमेंट ऑफ कर दो प्लीज, कमेंट ऑफ कर दिए जाएं प्लीज, थैंक यू, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ वापिस आते हैं, तो ये था प्लस वन, उसके बाद है प्लस टू, इसके बाद है प्लस तीन, प्लस चार और माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, और ये जीरो चार्ज के हो गए। और ठीक है, अब आपको एक खास चीज बता दूं कि ऑक्सीडेशन नंबर का एक टॉपिक है जो मैं आपको बाद में अलग से कराऊंगा, लेकिन ये क्यों करवाया मैंने, मैं आपको बताना चाहता हूं कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलकर पानी क्यों बनाते हैं। ये बात इतनी छोटी बात है कि कुछ बच्चों को तो ये मजाक सा लगेगा कि ये क्या करवा रहे हैं सर, लेकिन कुछ बच्चों के लिए ये जानना जरूरी है। आप इसमें H बताओ कहाँ है, ये रहा, तो H के ऊपर क्या होता है, पॉजिटिव। O के ऊपर देखो कहाँ है, O के ऊपर क्या है, O टू नेगेटिव, तो यहाँ क्या है, टू नेगेटिव। अब क्या करते हैं, क्रॉस मेथड यूज करते हैं, जो नौवीं क्लास का चैप्टर है, मैं कोई बहुत बड़ी बात नहीं बता रहा, नौवीं क्लास में होता है। ये दो H के पैरों में आ गया H2 और ये एक इसके पैरों में आ गया H2O, बन गई बात। ये क्या आ गया H2O, ठीक है। तो बचे चार्ज का काम नहीं आता, जितना काम आता है मैंने उतना ही लिखाया है और मुझे पता है कितना काम आता है, सिर्फ इतना ही काम आता है तो इतना ही पढ़ो, फालतू क्वेश्चन मत पूछो प्लीज। अब आता है प्लस एक और प्लस दो, उसके बाद प्लस तीन, प्लस चार, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, ठीक है, ये हो गया। अब ये करने के बाद फार्मूले बनाएंगे, मैं कुछ देर तक फार्मूले ही बनाता रहूंगा, आप आराम से देखते जाना और तब आपको लगेगा कि हाँ ये टेबल कितनी महत्वपूर्ण है। आ, जैसे ये पूछ लिया कि Mg के साथ N बनता है, Mg प्लस N2 से मिलके क्या बनता है, ऑप्शन लिख देता हूँ, Mg3N2 बनता है, MgN बनता है और MgN2 बनता है। ऑप्शन ए है, ऑप्शन बी है, ऑप्शन सी है, बताओ क्या आएगा, बताओ बताओ क्या आएगा। हम्म, मैं बताता हूं क्या आएगा। Mg, तो Mg को यहां लिखो, इसकी तरफ मत देखो, Mg को यहां लिखो और नाइट्रोजन को यहां लिखो। बच्चा कहता है सर लिख दिया। अब आपको टेबल ध्यान में होनी चाहिए। Mg कहाँ होता है, दूसरी लाइन में, दूसरी लाइन का चार्ज कितना होता है, टू पॉजिटिव, तो यहाँ क्या लिखेंगे, टू पॉजिटिव। नाइट्रोजन कहाँ होता है, इस लाइन में, कितना होता है नाना पाटेकर, थ्री नेगेटिव, ये होता है थ्री नेगेटिव। तीन आ गया इसके पैरों में, दो आ गया इसके पैरों में, तो Mg three N two, M G three N two, option क्या आ गया, ए। जिन बच्चों ने ए आंसर दिया है वो बिल्कुल सही है, ठीक है।
ये हो गया M G three N two, बहुत आसान है। और ये टेबल इसलिए जरूरी है ताकि फार्मूले देखकर डर ना लगे, बल्कि हमें पता होना चाहिए कि फार्मूले बने कैसे हैं। और आने वाले टाइम में मैं आपको एक अलग से चैप्टर कराऊंगा जो होगा ऑक्सीडेशन नंबर, और मैं आपको तब कराऊंगा जब मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड करवा दूंगा। और मेटल, नॉन मेटल, मेटलॉइड का जब चैप्टर आएगा उसमें भी आपको तकलीफ होगी, क्योंकि उसमें भी periodic table थोड़ा रिवीजन सा लगेगा, लेकिन ऐसा है नहीं। मेटल, नॉन मेटल, मेटलॉइड बहुत जंजाल है, लेकिन बहुत आसान चैप्टर है, हो सकता है वो आज स्टार्ट हो जाए। ये हो गया। एक क्वेश्चन और करते हैं, क्वेश्चनों की भरमार है, आप ऐसे सोचिए मत कि हम क्वेश्चन कहां से करें। आपने कई बार देखा होगा कि कैल्शियम है वो ऑक्सीजन से मिलके CaO बनाता है या CaO2 बनाता है या Ca2O2 बनाता है। ऑप्शन ए है, बी है, सी है, क्या सही है? क्वेश्चन आता है कैल्शियम ऑक्सीजन से क्रिया करके क्या बनाता है। ये तीन फॉर्मूले हो गए, तो तीनों में क्या करना पड़ेगा, कैल्शियम को लिखो और ऑक्सीजन को लिखो। कैल्शियम कहाँ है, दूसरी लाइन में है, ये रहा, दूसरी लाइन में है, इसलिए इसके ऊपर टू पॉजिटिव है तो टू पॉजिटिव है। और उसके बाद O पे क्या होता है, टू नेगेटिव होता है, O पे टू नेगेटिव। अब क्या हो गया, ये टू तो आ गया इसके पैरों में, ये टू आ गया इसके पैरों में, दोनों क्रॉस हो गए, क्या बन गया, CaO। हमारा आंसर आ गया ए। एक्चुअली चार्ज याद करने पड़ेंगे, और चार्ज याद करने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको एक पेज पर इन्हें लिखकर, एक पेज पर इन्हें लिखकर दीवार पे चिपकाना है और थोड़ी रिवीजन करनी है। तो बेटा एक चीज हमेशा याद रखें, दुनिया में ऐसी कोई ताकत नहीं है कि एक बार में चीजें याद हो जाती हैं। हमें भी पंगे लेते हुए सात साल हो गए हैं, सात आठ साल, तब जाके याद होता है। लेकिन बच्चा कहता है सर इतना टाइम तो हमारे पास नहीं है, आपको लिख के याद करना पड़ेगा, दीवार पे चिपकाओ याद हो जाएगा। हमारी किताबों में ऐसी कोई चीज़ नहीं जिसे रिवीजन करने से याद ना हो। मैं आपके सामने एक बात लिखता हूँ, ऐसे लिख दिया री। जो बच्चा इस बात में बिलीव करता है वो फिर मुझे नहीं कोसेगा कभी, उसके ज़िंदगी का राज समझ में आ जाएगा। रिवीजन, जब आप किसी चीज़ को बार बार देखते हैं, बार बार देखते हैं, याद हो जाती है। इसलिए टेबल रटनो मत, टेबल को बनाओ और एक दीवार पे चिपका दो। आपका घर का जो स्टडी रूम है, दीवार पे इतने सारे पेज चिपका दो, कोई periodic table हो गई, कोई संविधान के बारे में बातें हो गई, कोई एक्ट हो गए, है ना, कोई करेंसी हो गई, पूरे चार्ट होने चाहिए ताकि याद हो जाए। माहौल होना चाहिए कि स्टडी रूम है, कोई दोस्त मिलने हैं तो खौफ ज़्यादा हो जाएगी, यार ये पढ़ रहा है कि मतलब क्या कर रहा है। ओके, तो इसका आंसर आएगा ये, क्योंकि टू और टू कैंसिल भी तो हो जाएगा, टू और टू क्या हो जाएगा, कैंसिल। अब मैं इसे मिटाता हूँ, नया क्वेश्चन करते हैं, और वो नया क्वेश्चन आपको आ, सच में अच्छा लगेगा। कुछ बच्चों के लिए ना Chemistry मैं बता रहा हूँ ना कि इतनी आसान बना दूंगा मैं।
कार्बन और O2 मिलके CO2 क्यों बनाता है? अब कई बच्चे सोचते होंगे कार्बन एक है O दो है तो कार्बन एक है O दो है, ना बेटा ऐसा नहीं होता। सवाल तो सही है पर हुआ कैसे मैं वो बता दूं। कार्बन कहाँ पे है? वैसे तो कार्बन फोर पॉजिटिव भी बताता है, फोर नेगेटिव भी बना रहा है। वैसे तो फोर पॉजिटिव भी होता है, वैसे फोर नेगेटिव भी होता है। तो कार्बन यहाँ पे देखो मेनली, इसीलिए तो मैंने बताया है, जनरली इसे याद करो, वो जब कार्बन का चैप्टर आएगा तब मैं बताऊंगा। और जो मेन चैनल है अपना कैरेवी लैब का, राकेश यादव पब्लिकेशन, उस पर कार्बन नाम का मेरा एक चैप्टर पड़ा हुआ है, वो आप देखना, पूरा कार्बन है उसमें, आपका थोड़ा टाइम बच जाएगा, आप उसे पढ़ेंगे तो बहुत अच्छा लगेगा। तो कार्बन क्या होता है? फोर पॉजिटिव, तो यहाँ पे लिखेंगे फोर पॉजिटिव, ठीक है। अब ये हो गया फोर पॉजिटिव। ऑक्सीजन क्या होता है? ऑक्सीजन क्या होता है? टू नेगेटिव, तो ऑक्सीजन है टू नेगेटिव। और मैंने इसे कैसे याद किया? ओस दो ने, दो बजे ओस आती है, ऐसे याद रख लो, दो बजे क्या आती है? ओस आती है। तीन बजे कौन उठता है? नाना पाटेकर उठता है। एक बजे आंटी आई, तो आंटी वाली line negative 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 negative, ऐसे याद कर लो। तो वापिस आते हैं ट्रिक से, तो याद मत रखो, वैसे ही याद करो तो याद हो जाएगा, इतनी ज्यादा जरूरत नहीं है, ठीक है। तो मैंने याद करवा दी, बस ये याद रखो। तो इस पे आओ वापिस, कार्बन क्या होता है? Four positive, four positive. Oxygen क्या होता है? Two negative. O two की तरफ मत देखो, ओ को देखो, और ओ यहां से लेके आओ टू नेगेटिव। अब ये दो चला गया यहां, दो चला गया कार्बन के पैरों में, और ये चार चला गया ऑक्सीजन के पैरों में, ऐसा हो गया। यानी this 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 two two जा फोर, सी ओ टू क्या हो गया? सी ओ टू, इसलिए सी ओ टू बना है। जनरली तरीका बताया है, सूत्र निकालने का तरीका बताया, एग्जैक्ट चीज मैं आपको बताऊंगा जब ऑक्सीडेशन नंबर पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो ये चीज हमने थोड़ा याद कर लिया, ठीक है। तो क्या बना, कैसे बना, एक चीज और पढ़ते हैं। आपने उसका नाम सुना होगा C C L four, C C L four का नाम, सी सी एल फोर का एक फार्मूला बना, बताता हूं मैं। मैं एक चीज बनाता हूं सी सी एल फोर, क्या बनाता हूं? C C L four. C C L four की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है? कार्बन, यहाँ पर क्या है? क्लोरीन। कार्बन, कार्बन कितना होता है सर? फोर पॉजिटिव होता है, तो लिख दो बेटा फोर पॉजिटिव। क्लोरीन क्या होता है सर? वो रही नेगेटिव, आंटी वाली लाइन नेगेटिव। तो अब कार्बन लिख दो, क्लोरीन लिख दो। ये फोर पॉजिटिव था, ये नेगेटिव था, ये चार चला गया वहां, चल चल इधर, यहाँ क्या कर रहा है तू, हैं बड़बक, इधर आ। और ये एक इधर चला गया, ये क्या बन गया? सी सी एल फोर। और सी सी एल फोर को बोलते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड। तो ये मैं आपको कार्बन का एक चैप्टर है उसमें कराऊंगा, मैं फिर बता रहा हूँ, कार्बन नाम का एक चैप्टर पड़ा हुआ है, जो कैरीविल का जो एक मुख्य चैनल है जो राकेश यादव पब्लिकेशन है, उस पर एक डेमो वीडियो है, पूरा कार्बन चैप्टर है, आपको अच्छा लगेगा तो आपका टाइम बच जाएगा, फिर से बता रहा हूँ, ठीक है। अब ये हो गया कि एक हो गया, दो हो गया, तीन चार, है ना, तीन दो एक हो गया। ये सारी चीज़ें करने के बाद अब इसको तो याद नहीं करना, ये तो डायरेक्ट आता है। यूरेनियम का चार्ज कितना होता है, प्लस तीन, ठीक है, और बाकी सब चार्ज भी बाद में याद करेंगे। तो ये हमने पढ़ लिया कि चार्ज कितना होता है, उसके बाद हम ऑक्सीडेशन नंबर के बाद इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी पढ़ेंगे, बॉन्ड भी पढ़ेंगे। अब हम पढ़ते हैं एक बहुत ही अलग सा और प्यारा सा चैप्टर, और जिसका नाम है आ, मेटल, नॉन मेटल और मेटेलॉइड, धातु, अधातु, उपधातु। और ये चैप्टर है ना यूं, और ये चैप्टर जब मैं करवाऊंगा तो प्लीज थोड़ा सा शांत रहना। आपको लगेगा कि ये चैप्टर हमें करने की जरूरत नहीं है, पर कुछ बच्चों को है, और इतना इजी हो जाएगा, इतना इजी हो जाएगा, मन करेगा कि जैसे दो बार और पढ़ लें। कई बार पढ़ने का मन नहीं करता, और मैं हमेशा कहता हूँ कि जब आपका पढ़ने का मन नहीं करता, ठीक है, पढ़ने का मन नहीं करता, तो हमेशा कोई जीएस का कोई चैप्टर है बोल बोल के पढ़ो, कोई History है, Polity है, Geography, कुछ बोल बोल के पढ़ेंगे तो आपका ध्यान पूरा पढ़ाई पे लग जाएगा। क्योंकि जब हम बोल बोल के नहीं पढ़ते तो पूरा ध्यान ऐसे बोलने पे चला जाएगा और आपका दिमाग कहीं नहीं जाएगा। चुपचाप पढ़ते हैं तो दिमाग चला जाता है, या तो पबजी में चला जाता है या फिर टिकटॉक में। और अब मैं लिखता हूँ मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड, सबके अलग अलग चार्ज हैं, वो मैं तब लिखाऊंगा। सामान्य होता है प्लस टू, ऑक्सीडेशन नंबर एक अलग चैप्टर है। ये चार्ज दोबारा भी आएंगे, पर यहाँ मैंने क्यों करवाए हैं, क्योंकि periodic table खत्म हुई है। आवर्त सारणी खत्म होते ही थोड़ा सा चार्ज के बारे में बता दें तो थोड़ा मन हल्का हो जाता है, मन को शांति। हाँ, क्या आप कोलगेट करते हैं या दुनिया से डरते हैं? वापिस लिखते हैं, यहाँ पर हमारा अगला चैप्टर होने वाला है मेटल, और उसके बाद पढ़ने वाले हैं नॉन मेटल, और उसके बाद पढ़ने वाले हैं मेटेलॉइड। यानी हमें धातु पढ़ना है, हमें उपधातु, धातु के बाद पढ़ना है अधातु, धातु के बाद पढ़ना है अधातु, और उसके बाद पढ़ना है उपधातु। इसमें मैं दो तीन सवालों के जवाब देने वाला हूं। आपने सुना होगा एक धातु होती है जो लिक्विड होती है, यानी एक मेटल होती है जो लिक्विड होती है। सारी दुनिया जानती है मरकरी, और कोई लिक्विड नहीं होता धातुओं में। लेकिन एक नॉन मेटल भी होती है, एक नॉन मेटल भी होती है, एक अधातु भी होती है जो लिक्विड होती है, और उस अधातु का नाम क्या होता है? बी आर ब्रोमीन। एक ऐसी धातु का नाम बताइए। हम्म, हाँ।
हाँ ठीक है, ये हो गया। तो C प्लस ओ टू को आपको क्या करना है, O लिखना है, यहाँ पर लिखना है टू नेगेटिव और C plus O two C O two, और यहाँ लिखना है फोर पॉजिटिव। फोर हो गया यहाँ पर। उस क्वेश्चन को दोबारा देखेंगे, समझाया हुआ है, जो क्वेश्चन मैं समझा देता हूँ उसको प्लीज़ दोबारा जाके देखें। तो ये देखो दो दूनी चार हो गया, तो ये सी ओ टू हो गया। क्या हो गया, सी ओ टू। तो टू और टू कट हो जाएगा, C A plus O two, हाँ सी ए ओ होएगा उसमें, सी ए ओ, ठीक है। हाँ वापिस आते हैं मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड। मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड की बात करते हैं, लेकिन पहले हम ये बात करते हैं कि मेटल है क्या। मेटल के गुण याद करने हैं, इनकी प्रॉपर्टी याद करनी है। अगर इनकी प्रॉपर्टी याद हो गई तो हमें सब याद हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं कैसे। मेटल होती हैं वो हार्ड होती हैं। बच्चा कहता है सर हार्ड तो स्केच भी है, हार्ड तो वो भी है जिस पेन से हम लिख रहे हैं, वैसे ये भी हार्ड होता है, लेकिन इसमें करंट तो नहीं आता, मेटल में तो करंट आता है। तो बच्चा कहता है सर मेटल हार्ड होती हैं, ठीक है, उसमें करंट आता है, ठीक है, करंट तो पेंसिल में भी आता है, पर पेंसिल तो मेटल नहीं है। तो हमें ऐसी बातें सीखनी हैं कि मेटल क्या होती हैं, उसके गुण क्या होते हैं, उसके अपवाद क्या होते हैं, वो हमें जानना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम याद रखेंगे प्रॉपर्टी, मेटल की प्रॉपर्टी चेक करेंगे। तो मैं यहाँ पर एक चम्मच बना दूंगा, ऐसे किया ऐसे किया। तो सबसे पहले एक चम्मच चाहिए, ये है चम्मच। चम्मच का गुण क्या होता है, इनमें चमक होती है, इनमें शाइनिंग होती है। बच्चा कहता है सर हाँ, हो गया। उसके बाद चम्मच हार्ड होती है, बच्चा कहता है सर हाँ चम्मच कठोर होती है। तो बच्चा कहता है सर होती है कठोर, वो तो सब होती है, ये भी कठोर है, लेकिन ये बोर्ड है, नॉन मेटल है, लेकिन याद रखना करंट नहीं आता। तो दूसरी बात याद रखेंगे, चम्मच है वो सॉलिड होती है। तो बच्चा कहता है सर हार्ड और सॉलिड तो एक ही बात है, हार्ड कठोर होता है, सॉलिड को बोलते हैं ठोस। जैसे हार्ड का उल्टा क्या होता है, सॉफ्ट, सॉलिड का उल्टा क्या होता है, लिक्विड होता है। एक सॉफ्ट होता है, एक लिक्विड होता है। तो हार्ड सॉफ्ट मतलब चम्मच है, स्टील की चम्मच है, मान लो स्टील की है, लोहे की है, तांबे की है, चम्मच हार्ड होती है, हाँ। चम्मच सॉलिड होती है, हाँ। चम्मच का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, चम्मच का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, इसका गलनांक ज्यादा होता है। इसका गलनांक क्या होता है, ज्यादा। गलनांक ज्यादा क्यों होता है? अच्छा गलनांक ज्यादा होता है, ऐसा तो नहीं है ना कि हलवा बना रहे हैं और चम्मच हलवे में घुल गया ना।
मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, जल्दी से मेल्ट नहीं होता मेटल, मेटल जल्दी से मेल्ट नहीं होता सिवाय मरकरी के। मरकरी तो मेल्ट ही है, द्रव है वो तो, मरकरी की तो बात ही मत करो, बाकी सबकी बात करो। तो मेटल, अ, हार्ड होती है, मेटल सॉलिड होती है, मेटल का मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है यानी इसका गलनांक ज़्यादा होता है, गलन अंक ज़्यादा होता है। और इसके नीचे मैं प्लस माइनस लिख दूंगा, यानी ये कंडक्टर होती हैं। धातु क्या होती हैं? सुचालक होती हैं। धातुओं में अच्छे से करंट आता है। उसके बाद इसके नीचे एक कैंडल लगा देंगे, उसके नीचे क्या लगा देंगे? एक कैंडल लगा देंगे। और हमें याद रखना है कैंडल लगाने के बाद मेटल सुचालक होती है। और इसमें ये चीज़ और याद रखनी है कि ये हीट कंडक्टर होती है। ये चम्मच गर्म हो जाएगी, गर्म हो जाएगी और हमारे हाथ जल जाएंगे। क्या जल जाएंगे? हमारे हाथ जल जाएंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे मेटल हीट कंडक्टर होती हैं। क्या होती हैं? हीट कंडक्टर यानी ऊष्मीय सुचालक होती हैं। ये क्या होती हैं? ऊष्मीय सुचालक होती हैं। और ये लिखने के बाद अब इसे मैं खींच सकता हूं, मैंने एक प्लास ले लिया और खींच सकता हूं। आपको पता है कि धातु को खींचकर उसका तार बना सकते हैं। धातु को खींचकर क्या बना सकते हैं? तार बना सकते हैं। डक्टाइल होती हैं। किसी धातु को गर्म करके पिघला के उसका तार बनाने के गुण को तन्यता कहा जाता है, डक्टाइल कहा जाता है। तो यहाँ पर लिख देंगे नंबर एक, नंबर तीन, नंबर चार और ये हो गया नंबर पांच गुण। छठा गुण है कि आप खींच के इसे तार बना सकते हो, डक्टाइल, और इसे हिंदी में कहते हैं तन्यता होती है। ये लिखने के बाद आप इसे हथौड़े से पीट भी सकते हो। जब इसके ऊपर हथौड़ा मारोगे तो ये फैल जाएगी चादर की तरह, यानी आप उसकी सीट बना सकते हो। Metal can made seat, metal can make seat, seat बना सकते हो, चादर बना सकते हो। तो सातवें नंबर पर धातुएं मेलिएबल होती है यानी आघातवर्धनीय होती हैं। आघातवर्धनीय का मतलब आप जब आघात करते हो, पीटते हो तो वो बढ़ जाती हैं। और ये बढ़ने के बाद, छठा और सातवां बढ़ने के बाद क्या करेंगे, इसके नीचे घंटी लगा देंगे। घंटी लगा देंगे तो मेटल के अंदर एक खास गुण होता है, टन आवाज आती है। इसका मतलब मेटल क्या होती हैं, सोनोरस होती हैं, मेटल ध्वनिक होती हैं। ये सारे गुण हो गए एक साथ। तो हमें याद रखना है कि जो चम्मच होती है इसमें गाजर पाक और बना दूं मैं, थोड़ा सा अच्छा हो जाए। तो मेटल होती हैं, इसमें मैंने गाजर पाक बनाया है, गाजर का हलवा, ठीक है। हाँ, थोड़े से इसमें वो काजू किशमिश।
तो मेटल हार्ड होती है, यस। सॉलिड होती है, यस। मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, यस। करंट आता है, हाँ। गर्म होती है, हाँ। आवाज आती है, हाँ। खींच सकते हो, हाँ। हथौड़े से पीट के चद्दर बना सकते हो, हाँ। लेकिन आप नॉन मेटल को ऐसा नहीं कर सकते। अब जब ये चीजें हम पढ़ लेते हैं, ये चीजें हम पढ़ लेते हैं तो हमें इनके अपवाद साथ साथ याद कर लेंगे। वेरी इजी, बहुत आसान है। कैसे वो बताता हूं, कैसे है वो मैं आपको बता देता हूं। यहां पर अपवाद याद रखेंगे इनके। अपवाद का मतलब एक्सेप्शन, यानी जो मेटल तो है लेकिन मेटल की बात नहीं मानते, मेटल तो है लेकिन मेटल की बात नहीं मानते। तो सबसे पहली बात याद रखेंगे यहां से, मेटल हार्ड होती हैं, तो यहां पे लिखूंगा मेटल हार्ड होती है, हाँ मेटल हार्ड होती हैं, धातु कठोर होती है, but soft metal, soft metal का एग्जाम्पल पूछा है, नरम धातु का एग्जाम्पल पूछा है, और वो लिथियम, सोडियम, पोटेशियम तीनों नरम धातु हैं। नंबर एक अपवाद हो गया, बात बन गई। दूसरा क्या लिखा था मैंने, सॉलिड, तो यहां लिखेंगे मेटल तो सॉलिड है, मेटल सॉलिड है यानी मेटल ठोस है, बट लिक्विड मेटल हमें यहां पर याद रखना होगा। लिक्विड मेटल क्या होता है, द्रव धातु क्या होती है, mercury, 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 mercury. और तीसरे नंबर पर मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, तो यहां पर हमें याद रखना होगा कि इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या होगा। इसका मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, इसका गलनांक ज्यादा होता है, बट अब यहां अपवाद लिखना है। एक चीज ऐसी है जिसका गलनांक बहुत कम होता है, वो है सीजियम का गलनांक कम होता है, सीजियम हथेली से पिघल जाता है, सीजियम हथेली से पिघल जाता है। तो हमें यहां पर याद रखना है caesium has least melting point, caesium का मेल्टिंग पॉइंट है वो सबसे कम होता है। Caesium has least melting point, caesium का मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम पाया जाता है। सीजियम का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, सबसे कम पाया जाता है। सीजियम का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, सबसे कम। अब आ गए यहां पर चौथा, चौथा मैं यहां लिखूंगा, वहां जगह नहीं बची ना, बादल आ गया। चौथा अपवाद यहां लिख रहा हूं, मेटल में करंट आता है, एक मेटल ऐसी है जिसमें करंट नहीं आता और वो होती है लेड। क्या होती है, लेड। इंसुलेटर मेटल लेड है, इंसुलेटर मेटल लेड है, इंसुलेटर मेटल क्या है, लेड। तो यहां लिख देंगे लेड। तो यहां पर लिखेंगे इंसुलेटर मेटल, मेटल में करंट आता है वो बता रहा है, लेकिन नहीं आता वो। चौथा नंबर ये है, इंसुलेटर मेटल क्या होती है, कुचालक धातु क्या होती है, लेड होती है। कुचालक धातु क्या होती है, कुचालक धातु का नाम क्या होता है, पीबी होता है, लेड होता है, पीबी होता है यानी लेड होता है।
याद हो गया। और चौथे नंबर से जा-, जाएंगे हम पांचवा, फिर और कोई अपवाद नहीं है, ये हो गए बस, ठीक है। यानी मेटल के बारे में हमने पढ़ा और उसके चार अपवाद हैं, चार एक्सेप्शन हैं। लेकिन अब हमें नॉन मेटल के भी अपवाद देखने हैं। किसके अपवाद देखने हैं? नॉन मेटल के एक्सेप्शन भी हमें जानने हैं कि नॉन मेटल के एक्सेप्शन क्या होते हैं, ये हमें जानना है। ओके, तो हमने चम्मच के सारे गुण जाने और चम्मच के गुण जानने के बाद हमें मेटल के चार, शुरू के मैंने चार पॉइंट लिखाए थे कि मेटल हार्ड होती है, तो हमने सॉफ्ट मेटल भी पढ़ लिया। उसके बाद मैंने लिखवाया था सॉलिड होती है दो नंबर पे, तो लिक्विड मेटल भी पढ़ लिया। उसके बाद मैंने तीसरे पे लिखा कि मेल्टिंग पॉइंट बहुत ज़्यादा होता है, लेकिन एक मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है, थैली से पिघल जाती है, तो तीसरे नंबर पे हमने सीजियम लिख दिया। और सीजियम के साथ साथ एक चीज़ आपको प्यारे स्टूडेंट्स एक चीज़ और याद आ रही होगी, गैलियम, ये भी था, था ना, गैलियम भी था। और ये लिखने के बाद करंट आता है मेटल में, लेकिन नहीं आता वो वो हैं, और वो कौन सी हैं? लेड हैं। अब हम नॉन मेटल के अपवाद लिखेंगे, exception of non metal, exception of a non metal हमें याद करना है। देखते हैं, लेड का मतलब होता है शीशा, ये मैं करवा चुका हूं बेटा, लेड का मतलब शीशा है। आप पीछे की क्लासें सारी देखिए प्लीज, तब आपको आएगा थोड़ा समझ, ठीक है। पीछे की सारी क्लासें, और मैंने पिछले चैप्टर में सारी चीजें करवाई हुई हैं, ऐसा होता है। और ये लिखने के बाद आता है एक्सेप्शन ऑफ नॉन मेटल। अब मैं क्या करूंगा, यहां पर एक अलग सी टेबल बना दूंगा और उस टेबल का एक खास महत्व है, वो इससे अलग है। मैं यहाँ पे ऐसे बना दूंगा, नहीं लग रहा नीला नीला, लाल लाल होता बढ़िया हो जाता, ना, ना, ना। अब ठीक लग रहा है। Exception of, exception of non metal, non metal के अपवाद क्या होते हैं ये हमें जानना है। सबसे पहले हमने पढ़ा था कि मेटल हार्ड होती हैं, मेटल हार्ड होती हैं, लेकिन एक नॉन मेटल भी है जो बहुत हार्ड है, बहुत हार्ड, बहुत हार्ड, डायमंड। कौन सी होती है? डायमंड। तो यहाँ पे लिखेंगे स्ट्रॉन्गेस्ट नॉन मेटल, ऐसी नॉन मेटल जो धरती पे सबसे स्ट्रॉन्ग है वो डायमंड होती है बेटा, और वो कार्बन की बनी होती है। एक अपवाद पढ़ लिया हमने, ये नॉन मेटल के अपवाद पढ़ रहे हैं इसके बहाने। दूसरा क्या पढ़ा था? मेटल सॉलिड होती हैं। लिक्विड मेटल क्या थी? क्या थी लिक्विड मेटल? मरकरी। क्या थी? मरकरी। लेकिन हम पढ़ेंगे ओनली लिक्विड नॉन मेटल, एक ऐसी नॉन मेटल, एक ऐसी अधातु जो लिक्विड होती है, द्रव होती है, क्या नाम है उसका? बी आर ब्रोमीन। उसके बाद आते हैं तीसरे नंबर पर। तीसरा तो और ही बढ़िया, तीसरा तो और ही आसान। तीसरे में लिखा था मैंने कि मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है, नहीं है तो नहीं पढ़ना। कंडक्टर होती हैं, मतलब यहां पर लिखेंगे कि धातुओं में करंट आता है लेकिन अधातु में भी करंट आता है, वो कौन सी है? अधातु में करंट आता नहीं है, इसमें करंट नहीं आएगा, आप जिसे लिख रहे हैं उसमें करंट नहीं आएगा, लेकिन अधातु में करंट आता है। यहां पर लिखेंगे आ, conductor non metal, conductor non metal. साथ ही साथ आपको ये याद करना है, कंडक्टर नॉन मेटल यानी सुचालक धातु, सुचालक धातु। तो सुचालक धातु अधातु कौन सी होती है? ऐसी अधातु जो नॉन मेटल है, अधातु है और फिर भी उसमें करंट आता है। तो आप जानते हैं पेंसिल के अंदर क्या होता है? पेंसिल के अंदर होता है ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट किसका बना होता है? कार्बन का। कार्बन कठोर भी होता है, वो हीरा है, लेकिन कार्बन में करंट भी आता है, वो पेंसिल है। तो पेंसिल के अंदर करंट आता है, पेंसिल के अंदर क्या आता है? करंट आता है। आ, तीसरा हो गया और चौथा है, इसके साथ लिखेंगे, और चौथा सबसे लास्ट है, चौथे के बाद कुछ नहीं है। तो यहां पर मैं लिख देता हूं नंबर चार, और नंबर चार के बारे में, कंडक्टर नॉन मेटल के बारे में, चमकती है। चमक किस में होती है? धातु में होती है। चमक किस में होती है? धातुओं में चमक पाई जाती है। धातुओं में क्या पाई जाती है? चमक। लेकिन अधातु में भी चमक होती है। अधातु में भी क्या होती है? चमक होती है। तो यहां पर लिखेंगे शाइनिंग, शाइनिंग नॉन मेटल, चमकने वाली अधातु। आयोडीन चमकता है, आयोडीन चमकने लगी टन टन टन, आयोडीन चमकने लगी टन टन टन। मैंने आपको याद करवाया था ये, और ऐसे ही बोला था, ऐसी बकवास सी की थी मैंने और याद हो गया था, ठीक है। तो ये चीजें हमने पढ़ ली हैं। शाइनिंग नॉन मेटल हो गया, सुचालक अधातु हो गया, चारों चीजें हो गई। तो आज हमने ये पढ़ा है, और अगली बार जब हम मिलेंगे तो हम पढ़ेंगे आ, पांच क्वेश्चन मेटल नॉन मेटलॉइड की डिटेल पढ़ेंगे। आज सिर्फ इसका इंट्रोडक्शन हुआ है कि मेटल क्या है, नॉन मेटल क्या है, मेटलॉइड क्या है। और ये जो इसकी पीडीएफ अगली बार अगले हफ्ते मिल जाएगी। जैसे ही एक चैप्टर कंप्लीट होता है, मैं periodic table अगली बार जब आऊँगा तब आपको आवर्त सारणी के पेज दे दूंगा। और इससे पहला भी मैंने लिखा है सर एच मेटल।
वो तो लिक्विड होता है। मेटल कौन सा गुण होता है? हाँ इफ्तिकार, मैंने आपको बताया है कि मरकरी मेटल है पर एक द्रव धा-, धातु है। ऐसी धातु जो द्रव अवस्था में पाई जाती है वो मरकरी है। सामान्य ताप पर द्रव होता है, ठीक है, इसलिए मैंने लिखा है, इसीलिए तो एग्जाम में आता है, ठीक है। तो periodic table का पीडीएफ है वो मैं आपको लगेंगे, अ, तीन चार दिन, उसके बाद अगले लेक्चर में आऊँगा, उससे पहले आपकी पीडीएफ आ जाएगी। तो, अ, दीपक आप इसको दोबारा देखोगे समझ आ जाएगा। अब इसको दोबारा मैं कैसे बताऊं, इसको सेम ही चीज़ दोबारा बताऊंगा मैं, तो आप रिवाइंड करके देख सकते हो, बजाय कि मैं एक ही चीज़ को चार बार बोला है, मैंने चार पांच बार बोला है, ठीक है। आयोडीन का कलर ब्लैक होता है, हाँ ये मैंने पिछली क्लास में लिखवाया है। तो, अ, बी हैप्पी एंड सक्सेसफुल, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। और, अ, मयंक, आपने जो टॉपिक बताया है ई ए, अ, मुझे ध्यान है, मैंने इसे नोट कर लिया है। तो आज ये थोड़ा रिदम में चल पड़ा था तो मैं ई ए को बता नहीं पाया, अ, नेक्स्ट टाइम हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो पहले ही समझ नहीं आया दीपक, तो अगली बार पढ़ेंगे हम। दीपक जी, आपके आगे जी लगा दूं, ठीक है, हाँ अब ठीक है। तो दीपक आपका जो, अ, अ, दोबारा बताना है मैं अगली बार बता दूंगा, ठीक है। Thank you, be happy and successful, bye. पढ़ते रहिए और चीज़ें समझ में आए अगली बार फिर बताएं, मैं आपको हज़ार बार बताने को तैयार हूँ। Bye bye. हमेशा याद रखिए, कभी आप डिनर मत खाइए। जो बच्चा डिनर करता है उसे नींद आती है और वो पढ़ नहीं पाता। अगर आप पढ़ना चाहते हैं सारी रात तो आप कभी भी, अ, डिनर मत कीजिए, क्योंकि ये छोटी-छोटी मगर मोटी बातें मैं इसलिए बताता हूँ क्योंकि मैं हूँ शक्तिमान। कि आदतों से भी एग्ज़ाम क्रैक होता है। अगर आप कम सोते हैं तो आप ज़्यादा पढ़ेंगे, और कम कब सोएंगे? जब कम खाएंगे। तो रात का खाना खा के जो पढ़ते हैं तो वो नहीं पढ़ पाते हैं। ओके, क्वेश्चन की प्रैक्टिस के लिए मैंने बेटा बताया था कि आप, आ, ये जो चैनल पे बताया था, सर्च करना यूट्यूब पे A R U N seven four six, इस पे क्वेश्चन मिलेंगे आपको, मैंने करवा रखे हैं, ठीक है। Bye bye. हाँ आ गए। गैस एलिमेंट में आती है क्या? हाँ बेटा, गैस भी एलिमेंट होती है, ठीक है। आप कमेंट नहीं पढ़ पाऊंगा, नेक्स्ट टाइम आपके कमेंट पढ़ूंगा, ठीक है। और एक दो टॉपिक जो बच्चों ने पूछे हैं वो नेक्स्ट टाइम कराऊंगा। बाय बाय, पढ़िए।